आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तो इस प्रश्न में यहाँ अपन को दिया हुआ है p जो बराबर p बराबर है एक बटा लॉग पाई। अब आधार कितना है यहाँ पे तीन है, प्लस एक बटा लॉग पाई आधार कितना है चार, प्लस एक। तो अपन को बताना है p का मान इनमें से कौन से ऑप्शन को सही होगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले p जो है वो अपन को यहाँ पे दिया हुआ है वन अपॉन लॉग यहाँ पे पाई है और यहाँ पे आधार कितना है तीन है, यहाँ पे लॉग यहाँ पे पाई आधार कितना है चार है और प्लस एक है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले देखो अपन एक गुणधर्म जानते हैं लॉग का, वो क्या होता है अपने पास में वो देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले लॉग अगर अपने पास में बी ए बी दे लॉग बी और यहाँ पे आधार कितना है ए है, तो अपन इसको लिख सकते हैं लॉग बी बटा लॉग ए। अब यहाँ पे देखो यहाँ पे जो आधार होगा वो ई होगा, ठीक है। यहाँ पे आधार सेम लेना है, कोई भी ले सकते हैं, ई भी हो सकता है, टेन भी हो सकता है, दस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो एक तो ये प्रॉपर्टी हो गई, एक तो ये गुणधर्म हो गया। इसके बाद अपन क्या बोल सकते हैं यहाँ से, एक तो ऐसे लिख सकते हैं। तो अब देखो अब यहाँ से लॉग यहाँ पे बी और आधार में कितना है ए है, इसको अपन ये भी तो लिख सकते हैं। देखो यहाँ पे अपन इसको क्या लिख सकते हैं ए और यहाँ पे ये बी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ देखना, इसके अंदर पी जो है वो कितना हो जाएगा एक बट्टा। अब देखो एक को तो अपन, अब देखो यहाँ पे अपन को बट्टा को हटाना है तो अपन क्या कर सकते हैं, यहाँ से देखो लॉग यहाँ पे हो जाएगा तीन और यहाँ पे क्या हो जाएगा आधार में पाई हो जाएगा। जस्ट क्या कर देना है अपन को, इन दोनों को रिप्लेस कर देना है, ठीक है। और यहाँ से कितना हो जाएगा लॉग यहाँ पे पाई और यहाँ पे कितना हो जाएगा फोर, ठीक है, और यहाँ पे प्लस वन, ठीक है। तो अब इसको आगे अपन क्या करेंगे, हल करेंगे। तो यहाँ पे अपने पास में क्या हो जाएगा, देखो अब दोबारा एक और प्रॉपर्टी लग रही है, ठीक है, log m plus log n, ठीक है। तो दोनों में क्या होता है यहाँ पे लॉग एम गुणा एन हो जाता है। अब देखना यहाँ पे जो आधार होगा उसका फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अपन को जस्ट उनके क्या करना है, जो उनका अंदर का मान है उनको अपन को क्या करना है, गुणा कर देना है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से इसके बाद में अपन क्या कर सकते हैं, p जो है उसका मान कितना हो जाएगा यहाँ से लॉग पाई और यहाँ से कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा प्लस एक, ठीक है। अब देखो इस लॉग बारह को लॉग देखना इसको क्या लिख सकते हैं, लॉग बारह बटा लॉग पाई, ठीक है, प्लस एक, ठीक है। अब देखो पाई का मान जो होता है वो कितना होता है, लगभग बराबर होता है तीन पॉइंट एक चार के बराबर होता है लगभग, ठीक है। वैसे तो ये क्या होता है, एक अपरिमेय संख्या होती है, लेकिन इसका अगर अपन एक मान देखें तो वो लगभग बराबर होता है किसके, तीन पॉइंट एक चार के, ठीक है। तो इसका अपन क्या करेंगे यहाँ पे इसको काम में लेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने कोई भी आधार नहीं लिया तो इसका मतलब मैं यहाँ पे क्या ले सकता हूँ, ई इसका क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा, ठीक है। तो इसका जो लगभग मान होगा, ठीक है, वो कितना आ जाएगा, देखो इस लॉग बारह का लगभग मान तो अपने पास में कितना आ जाएगा, टू पॉइंट फोर एट यानी कि दो पॉइंट चार आठ हो जाएगा और इसका मान हो जाएगा वन पॉइंट एक पॉइंट एक चार चार के लगभग, ठीक है, और प्लस वन। तो अपन यहाँ पे देख सकते हैं जब अपन इसको आगे हल करेंगे तो यहाँ पे p जो है वो कितना आएगा, देखो टू पॉइंट यानी कि दो पॉइंट लगभग किसके बराबर आएगा, एक छः के आसपास ऐसे कुछ आएगा, ठीक है, और यहाँ पे कितना आ जाएगा प्लस का एक। तो अपन देख सकते हैं जो P है वो क्या आ रहा है, तीन से बड़ा आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन क्या बोल सकते हैं कि जो चौथा ऑप्शन है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा अपना सही हो जाएगा, ठीक है। तो चौथा ऑप्शन अपना क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।